आज की जानकारी हमारी केस्टर यानि अरेंड की रूम में है इसका स्यांटिपिक नीम टीसिनस कॉमिनिस है यह बहुर्शी आदफ है और इसकी पत्ते बहुत चौड़े होते हैं केस्टर का पुष्प करम यह बहुत सारी पुष्प एक सान लग रहे होते हैं एक केस्टर के पुष्प का एक चित्र को यह दिखा रहा है केस्टर का यह पुष्प है और यह केस्टर की फाल है जो की जिन्माहाद से कांटे जैसे लगे रहते हैं केस्टर की बीज परिपक होने पर हल्गी भूरी कलर्गी होते हैं और इनी से केस्टरॉल लूब्रिकेंड निकाला जाता है या केस्टर का तेल निकाला जाता है केस्टर ओइल इस तेल को दवा में एक मुल्यवान जो लाब महने जाता है यहो अस्ताई कब्ज में उप्योग में आता है फिर साप करने के काम आता है इसका तेल पारदर्शी साबुन के निमान में परियुक्त होता है रेंडी के तेल का बैश्विक उतपादन लगभग 10 लाग टन परितव पर्स होता है इसके उतपादों में भारत सीनियूम राजिल है और निर्याद में भारत पर्थम इस्तान पर है क्रेश्टर ओल के निर्वाद में भी भारत पर्थम नंबर पर आता है इसके पत्तु पर रेश्म के कीट का पालन भी किया जाता है जिसे रेश्म प्राप्त किय जाता है